खलदुआनी में जब दो युवक एक लड़की को देख कर उसके चछद पर चड़ गए और लड़कों ने लड़की को बुरी तरह से पीग डाला डंडे के वार से लहुलुहान बीटी को बचाने दोड़ी पिता को भी बदमाशुनी पीग डाला पिता लड़कों को मारने के पिले डंडा लेने गया तो वो खुद सीड़ी पर गिर गया और उसकी मौत हो गई दरसली पूरा मामला कुछ यूँ है गोधन 35 वर्ष पुत्र गुलाब राव पेशे से एक राजमिस्त्री था और दमधूंगा कि जौहर जोती में केसर सिंग के मकान में किराई पर रह रह गोधन के साथ पत्नी सोनी बेटी काजल और एक छोटे बेटी मोहनी भी रहते थी पत्नी सोनी के मुताबिक रात करीब साड़े 11 बजे बड़ी बेटी काजल चट पर अपने होने वाले पती से बाचेत कर रही थी तभी चौफुला में रहने वाले दो यूअक नशे की हालत में गली से गुच्री काजल को देख कर पड़ोसी की छत से वो गोधन की छत पर पहुँच गे तभी गोधन भी अचानक छत पर आ गया उन्होंने शरावियू का विरूद किया तो आरोप्यू ने छत पर पड़ी लकड़ी से गोधन पर हमला कर दिया बीज बचाओ माई काजल से प्यार करता था जब उसे काजल की शादी तै होने की जानकारी मिली तो वो बॉखला गया जानकारी में ये बात भी सामने आई है कि मृता गोधन का परिवार पहले चौफुला में ही रहता था जहां पर वो दोनों आरोपी रहते थे इन्हीं आरोपियों की वचह से गोध गोधन के घर के आ गया आया और रात में उसकी पुत्री काजल को छट पर फोन पर बाट च्रीट करते हुए देखा तो वो छट पर चड़ गया फिर जब रात में काजल के पिता गोधन को छट से आवाजे सुनाई दी तो वो छट पर पहुंचा छट पर देखा कि दो इस बीच पिता को बचाने आई काजल को भी आरोप्यू ने नहीं छोड़ा सूचना पर पहुंची काडगुदाम पुलिस ने घायल किशोरी और गोधन को सुशिला तिवारी अस्पताल भीजवाया जहां गोधन को डॉक्टरों ने इम्रत खोशत कर दिया वहीं किशोरी के सि से उसके छत पर आए थी अब तहरीर के आधार पर आगी की कारवाई शुरू की जाएक उत्राखंच की हर छोटी बड़ी ख़वर पर नज़त डालने के लिए फेस्बुक पेज़ पर पब्लिक मैटर को फॉलो करें और यूटूब पर चैनल को सब्सक्राइब लाइक और श डंडे के वार से लहुलुहान बेटी को बचाने दोड़ी पिता को भी बदमाशुनी पी डाला पिता लड़कों को मारने के लिए डंडा लेने गया तो वो खुद सीड़ी पर गिर गया और उसकी मौत हो गई दरसली पूरा मामला कुछ यूँ है गोधन 35 वर्ष पुत्र गुलाब राव पेश से एक राजमिस्त्री था और दमधूंगा की जोहर जोती में केसर सिंग के मकान में किराई पर रह रहा था गोधन के साथ पत्नी सोनी बेटी काजल और एक छोटी बेटी मोहनी भी रहते थ तब ही चौफुला में रहने वाले दो यूअक नशे की हालत में गली से गुच्री काजल को देख कर पड़ोसी की छत से वो गोधन की छत पर पहुँच गे तब ही गोधन भी अचानक छत पर आ गया उन्होंने शरावियू का विरूद किया तो आरोपियू ने छत पर लकड़ी से गोधन पर हमला कर दिया बीज बचाओ माई काजल का सर भी फोड़ा काजल की मा का कहना है कि कुछ दिन पहले ही वो काजल के लिए लड़का देखने पीली भीद गए थे शादी की तारीख तय नहीं थी लेकिन शादी लगबग पूरी तय हो चुकी थी छत पर चड़े आरोपियों में से एक आरोपी काजल से प्यार करता था जब उसे काजल की शादी तै होने की जानकारी मिली तो वो बॉख ला गया जानकारी में ये बात भी सामने आई है कि मृतख गोधन का परिवार पहले चौफुला में ही रहता था जहां पर वो दोनों आरोपी रहते थे इन ही आरोपीओं की वच्छ से गोधन ने दूर मकान किराय पर ले लिया लेकिन आरोपी नहीं माना वह अकसर अपने दोस्तों संग वहां पर आता जाता रहता था और वहीं पर शराप भी पीता था और रोज की तरह वह घटना वाली रात भी गोधन के घर के आगया तो वो छट पर पहुंचा छट पर देखा कि दो युवक हैं जब गोधन ने उनसे पूछा तो दोनों में बहस हो गई और मारपीर तक पहुंच गई गोधन जब लड़कों को मारने के लिए डंडा लेने गया तो वो सीड़ी से गिर गया जिससे उसकी मौत हो गई इस बीच जब पिता को बचाने आई काजल को भी आरोप्यू ने नहीं छोड़ा सूचना पर पहुंची काडगोदाम पलिस ने घायल किशोरी और गोधन को सुशिला तिवारी अस्पताल भीजवाया जहां गोधन को डॉक्टरों ने इम्रत खोशत कर दिया वहीं किशोरी के सिर पर 12 टांके आए हैं काडगोदाम धाना इंचार्ज विमल मिश्वा का कहना है अभी तहरीर नहीं मिली है दोनु यूवकों को पीडित परिवार जानता था वह पडोस की छट से उसके छट पर आये थी अब तहरीर के आधार पर आगी की कारवाई शुरू की जाएगा उत्राखंट की हर छोटी बड़ी खबर पर नज़ाट डालने के लिए फेस्बुक पेज पर दपब्लिक मैटर को फॉलो करें और यूटूब पर चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेर जरूर करें इसी तरह देखते रहे दपब्लिक मैटर नमस्कार